मुंबई से कुछी किलोमेटर की दूरी पर वांगनी रेलवे स्टेशन है वहां से एक CCTV फुटेज सामने आया है जिसमें एक बच्चा चलते चलते जो है पट्रियों पर जागेरता है इसी बच्चे को बचाने के लिए भगवान बन के आये मयूश शेल के जिनों ने अपनी ज उस वक्त कहां थे क्या कर रहे थे और क्या देखा है जी शनिवार की दिन में शाम साड़े च्छे बजे की गटना है उस टाइम में डूटी पर काम कर रहा था उसी दोरन एक ब्लाइन लेडी अपनी बच्चे को लेकर प्लैटपॉम से गुजर रही थी तो यह सब मैं देख भी नहीं रहा है अच्छी तरह से तो बचाने के प्रायस कर रही है तो सामने से आती हुए ट्रेन भी देखा है और मैं सोचा कि अगर वह बच्चे की अपने को जान बचाने का मौक़ा मिल रहा है तो confidently मैं उसको बचा सकता हुआ ऐसा मेरे मन में आया था फिर मैं दोर लगा बीच में अटक गया ऐसा लगा मेरे को कि शायद ये मेरे से होगा या नहीं होगा अपनी भी जान अतेली पर थी फिर बाद में सोचा अगर मैं प्रैस कर रहा हूँ तो पूरी तरह से उसको देखते आगे चल गया और वह बच्चा अच्छी तरह से उपर मेरे आतों से उप अपने बच्चे को बचाया खुद प्लेटफॉम पर छालांग लाए गाई इस ट्रेन काफी नस्दिक थी महस्त चंद सेकंड का फासला था जिंदगी और मौत के बीच में तो क्या आपको उस समय डर निलगा विलकुल शुरू में तो मेरे को डर लगा कि शायद बच्चे क जान के साथ मेरे भी जान धोके में फिर मैंने ठान ली कि अगर अपने हाथों बच्चा बच सकता है तो शायद उसकी जिंदगी भी सुदर जाएगी और आगे जाके देखा तो पट्री पे दोड़ना मुश्किल हो रहा था मैं भी आटक गया लेकिन फिर मैं सोजा ठान ली कि अभी उस बच्चे को बचाना ही बचा णा है उस तोरान वे उसको बच्चा बच्चा भी सभी सही तरह बच गया और बात में मैं भी उपर चड़ गया और सी दोरन दो सेकेंड के भी तर हम निकल गई तो रेल मंत्री पी उस tapi या है किस तरह से बढ़ाई दिया और बुन कि अपना रेल प्रेशा संजों के कामगार है वह अच्छी तरह से काम कर रहे रेलवे का नाम उच्छा कर रहे ऐसे काम करते हो देश आगे बढ़ जाएगा बहुत सारा एप्रिशेट किया बहुत अच्छा लगा कि उस समय इनके दिमाग में बस यही था किसी भी तरह से बच्छे की जान बचाना ही इनकी जो है उस समय प्राइडिटी थी मुंबई से राहूल पांडे डियार्वी नियूस